नमस्ते दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपनी चैनल fantasyduniya में। गाइस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Bav vs Pir के बीच जो खेला जाएगा Gibraltar T10 का मैच। दोनों टीम का परफॉर्मेंस अगर देखोगे सीरीज में बहुत अच्छा रहा नहीं है, बट Bav ने ना दो मैच विन किया। मैं इस वीडियो में इन शॉर्ट एनालिसिस करूंगा दोनों ही टीम के बारे में, प्रोबेबल गाइस सेफ टीम क्या हो सकता है उसके बारे में भी, और हाँ एक ही पंथ मुझे लग रहा है कैप्टन वाइस कैप्टन में, बाकी ऑलमोस्ट सॉर्टेड है, उसके बारे में भी डिस्कस होगा इस वीडियो में। पूरा वीडियो ध्यान से देखना। साथ ही साथ बहुत जल्दी गाइस स्टार्ट होने वाला है European cricket league, same day पाँच मैच होगा, छः न्यू टीम इंट्रोड्यूस होंगे, सात फरवरी को मैच स्टार्ट होगा, उसका भी कवरेज आपको इस चैनल में मिलेगा। मिलेगा टेलीग्राम पे फाइनल टीम, तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से टेलीग्राम ज्वाइन होकर रखना, या फिर कमेंट सेक्शन में भी लिंक पिन किया हुआ मिलेगा, या फिर आप सर्च भी कर सकते हो at the rate teams F D F Telegram पे जाके। And for videos depth analysis वाला यूट्यूब को भी सब्सक्राइब करके रखना। तो आता हूँ इस मैच के एनालिसिस में। यूरोपा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में मैच होगा, जहाँ पे ना 120 130 मेरा मानना है ना एक एवरेज स्कोर है। अब 120 जो एवरेज स्कोर है अगर वो क्रॉस हुआ तो चेजिंग मुश्किल, अदरवाइज चेजेबल है। बट ओवरऑल अगर देखोगे ना, मुझे जो लग रहा है Bav का बैटिंग थोड़ा ठीक है और Pir का ना थोड़ा सा अगर कंपेयर करोगे अदर टीम्स तो थोड़ा सा वीक है, तो इनके लिए 120 बहुत ज़्यादा हो जाएगा, जो मुझे लगता है 100 110 ही गाइस काफ़ी होंगे इनके लिए, ऐसा लग रहा है देखते हुए, क्योंकि इनका बैटिंग ऑर्डर ना थोड़ा सा गाइस अगर देखोगे तो वीक लग रहा है। दस बजे मैच स्टार्ट होगा, क्लियर वेदर रहेगा। For final update, for future update Telegram पे ज्वाइन हो जाना। तो Bav से मैं बात करता हूँ, दो मैच विन किया, दो मैच हारा है। दोनों टीम CAG के खिलाफ हारा है, सेम टीम के अगेंस्ट। अगर मेजर करोगे वहां से भी तो मुझे लगता है Bav स्पेशली इनका जो अटैकिंग है, जो है ना बैट्समैन, ये तीन है इनके पास, ध्यान देना इस बात के ऊपर। तीन बहुत अच्छा अटैकिंग बैट्समैन है, तीनों आपकी टीम में होना चाहिए, रहेगा भी आपकी टीम में। Captain vice captain Ian Latin जो लास्ट मैच में बॉलिंग नहीं किया, थोड़ा सा गाइस रिस्की हो जाता है और ए रिस थोड़ा सेव हो जाता है, बट इयान लेटिन बहुत अच्छे प्लेयर है। बट दोनों में मैं मानता हूं अगर बैट फर्स्ट हुआ तो इयान लेटिन भी इक्वली इंपॉर्टेंट और सेफ कैप्टन है ए रिस जितना है। बट हाँ, अगर बॉल फर्स्ट हो गया और ऐसा हो गया कि इयान लेटिन ने बॉलिंग नहीं किया तो चेजिंग में मेरे हिसाब से ए रिस थोड़े बेटर हो जाते हैं अगर अस्सी नब्बे रन का टारगेट हुआ तो, ठीक है। टीम में तो दोनों होना चाहिए कि Nestor ball first bat first करेगा तो डिफरेंशियल कैप वीसी बेशक बनाओ, बहुत ही अच्छे अटैकिंग बैट्समैन है, बैटिंग ओपनिंग भी करना चाहिए और मे भी इस मैच में ओपन भी करते हुए दिखेगा। सबसे बड़ा डिफरेंशियल होगा गाइस कौन इस मैच में, के नेस्टर एज अ कैप वीसी, ठीक है। बाकी यहाँ से अगर देखोगे लास्ट मैच में पैट्री ने एक ओवर डाला था, फेरेल अपने ओवर कंप्लीट नहीं कराया था, इनको बॉलिंग मिलने का कारण था बोधा ने बॉलिंग नहीं किया। एक्चुअली क्या हुआ था ना, ये टीम अस्सी रन, अस्सी या पचासी के करीब रन बनाया था ना, तो ओपोनेंट बहुत इजीली चेस कर रहा था, सेवन ओवर में शायद चेस हो गया, सेवन पॉइंट फोर ओवर में, तो उस कंडीशन में इनके main bowlers like S Botha, Ian Latin वगैरह बॉलिंग नहीं किया था। बट इस मैच में मुझे लगता है सभी बॉलिंग करेंगे, सी लोई भी बॉलिंग कराएगा, तो मेन बॉलर्स जो है मैं ले लूँगा। अगर सी लोई या तो एस बोधा किसी ऐसे बड़े बॉलर से कोई नहीं खेलता है तो हम लोग डिफरेंशियल ट्राई करेंगे जे मैथ्यूज, जिन्होंने लास्ट मैच में अच्छा बॉलिंग किया और एक विकेट निकाले थे, ठीक है। Opening bowling Nestor Botha Rees, death में नेस्टर लैटिन सी रोई। अगर यहाँ से लोई नहीं खेला तो गाइस आपको ना जे मैथ्यूज डेथ में भी करते हुए दिखेगा और डिफरेंशियल बनेगा। ये थोड़ी सा पास रिकॉर्ड है, आप हल्का चाहो तो रिव्यू कर सकते हो। ऐसे ही गाइस ना इन डेप्थ एनालिसिस देखो ये यहाँ पे ना आपको ऑलमोस्ट ज़्यादातर प्लेयर्स के रिकॉर्ड मिल जाएंगे, जहाँ पे इंटरनेशनल है, ईसीएस के रिकॉर्ड है। ऐसे ही रिकॉर्ड्स आपको यूरोपियन क्रिकेट लीग का भी मिलेगा इसी चैनल में। तो चैनल में नहीं हो फटाफट सब्सक्राइब करके रखना, क्योंकि फॉर फ्यूचर अपडेट बहुत ही जल्द जो सीरीज स्टार्ट होगा उसका कवरेज भी आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। तो टेलीग्राम इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना एंड वीडियो अगर न्यू देख रहे हो तो गाइस चैनल को भी, इस यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखना। पीआर अपना चार का चार मैच हार के आ रहा है। रीजन क्या है ना, इनसे मुझे लगता है ना सबसे अच्छे बैट्समैन दो लगे मुझे, के फेरारी और एल ब्रूस, जिन्होंने गाइस अच्छा रन किया है बट बहुत बड़ा स्कोर किया नहीं है, जिसके कारण टीम बहुत ज़्यादा स्कोर बना नहीं पा रहा है बैटिंग से। हुसैन ने लास्ट मैच में थोड़ा खेल दिया इनिंग्स बैटिंग सेक्शन में, तो हम लोग ले सकते हैं बट मस्ट पिक नहीं है। सेम आदित्य ही, जिन्होंने लास्ट मैच में एक ओवर में विकेट लेस थे बट हाँ बॉलिंग तो कराया था। अब देखो ये टीम अगर बॉल फर्स्ट करता है ना, हैचमैन और रवि पंचल बहुत इंपॉर्टेंट पिक हो जाएगा। मैं रिपीट करूँ, ये टीम अगर बॉलिंग फर्स्ट करता है, क्योंकि मैं मानता हूँ कि ये टीम अगर बैटिंग फर्स्ट किया मुझे नहीं लगता बहुत ज़्यादा रन बना पाएगा, तो ओपोनेंट शायद ईजी चेस कर लेगा। बट अगर टीम बॉलिंग फर्स्ट किया तो रवि पंचल आर हैचमैन से गाइस ट्राई कर सकते हो टीम। निखिल अडवाणी डिफेंशियल पिक हो गए, जिन्होंने एक मैच में एक, एक मैच में दो और लास्ट मैच में विकेट लेस थे, बट ये बहुत बढ़िया डिफेंशियल होगा। और गाइस मैं एक चीज़ बताऊं, निखिल अडवाणी अगर दो दो ओवर डालने लगेगा ना कंसिस्टेंटली विकेट निकालेगा, क्योंकि बॉलर अच्छा है गाइस, विकेट नहीं मिल सकता है बट हाँ बॉलर डिसेंट है और इंटरनेशनल भी करेंटली खेल रहा है। बाकी यहाँ से शायद मैं नालू आसिफ तरार बैटिंग सेक्शन से एज ऑलराउंडर प्ले करते हुए दिखेगा, तो आप लोग ट्राई कर सकते हो। कनिंघम आ गया तो गाइस तरार बॉलिंग नहीं करेगा, कनिंघम अगर खेला तो जरूर बॉलिंग कराएगा, ध्यान देना इसमें, अगर खेला तो जरूर बॉलिंग कराएगा। गरट अगर खेला तो जरूर बॉलिंग करेगा। दोनों में से मैं मानता हूँ गरट बहुत अच्छा बॉलर है, गरट को आप ट्राई कर सकते हो, जो एक्स इंटरनेशनल प्लेयर भी है। Opening bowling L Bruce R Hatchman, death में L Bruce, Nikhil Advani R Hatchman करते हुए दिखेगा। यहाँ से फिर से पांच रिकॉर्ड है, चाहो तो गाइस रिव्यू कर सकते हो या फिर न्यू प्लेयर आया तो यहाँ पे अचानक से आप मतलब आके देख सकते हो। देखो गाइस मैं ना ज़्यादातर प्लेयर्स के रिकॉर्ड शो कर देता हूँ वीडियो में, तो अलग से देने का कुछ मतलब होता नहीं है क्योंकि टाइम वेस्ट होता है उसमें और कुछ नहीं। जैसे कि यन लेटिन हो गया, मेरे हिसाब से डिफॉल्ट है, not ball in last match, जिसके कारण देखोगे ना मैं बैट फर्स्ट डिफॉल्ट बना बनाऊंगा कैप्टन, बैट सेकंड शायद मैं ए रीस जो है ना वो भी ठीक ठाक पिक होंगे। एल ब्रूस एक पंत है और के नेस्टोर ये भी एक पंत है, ये दो पंत होंगे एल ब्रूस और नेस्टोर। बाकी ये रहा मेरा फिलहाल टीम, कौन सा रहा ये रहा। For final update Telegram join हो जाना, फॉर फाइनल टीम भी उसी पे मिलेगा। फिलहाल मैं स्पोर्ट इजी का टीम दिखा रहा हूँ एंड सपना इलेवन का नहीं दिखा रहा हूँ, रीज़न आपको मालूम है। फिरारी है हमारे पास, तरार है, आतितो ही है गाइस, नदीम हुसैन है हमारे पास, V C A Aries, captain Ian Latin, सिलोई हमारे पास, एस बोधा है। देखो मैंने ना ऑलमोस्ट पांचों मेन बॉलर कवर कर लिया, क्योंकि इस टीम का ना मुझे बैटिंग के फरारी और एल ब्रूस के ऊपर डिपेंडेंट लग रहा है, अदरवाइज विकेट लूज करेगा। इसके लिए मैं थोड़ा सा बॉलर्स इनके एक्स्ट्रा कवर करूंगा। मैथ्यूज अगर खेला तो मैथ्यूज को भी ट्राई कर सकते हैं किसी प्लेयर्स के जगह, डिफरेंशियल पिक होगा। थोड़ा सा रिस्क लेना है अगर टीम को अलग करना है, और अलग नहीं करोगे तो आप डिजर्व कैसे करोगे विन करना। For final update, for future update Telegram join होकर रखना, वीडियो लाइक कर देना, चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you bye.